करता हूं आपका Vedantu class ninth and tenth channel पे। एंड आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम आने वाले हैं और एग्जाम टाइम पे बच्चों को लाइक like, uh, मुझे भी मतलब आपके कमेंट्स के थ्रू पता चला कि आप लोगों को यार अपना सिलेबस ही नहीं पता है। सो, बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं इस साल जो सीबीएसई ने डिलीट किए थे, तो उन्हीं को आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऐसे कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो इस साल डिलीटेड हैं आपकी एनसीईआरटी से, सीबीएसई ने जो डिलीट कर दिए थे। ओ my God, तीन महीने बाद एग्जाम है, क्या कर रहे हो यार तुम लोग, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। सो फटाफट से एक बार जरा मुझे बता दो यार, क्या मैं ऑडिबल हूँ, विजिबल हूँ, क्या मैं सुनाई और दिखाई दे रहा हूं आप लोगों को, है ना? चलो, हाय हिमांशु, <coughs> मेरी निशु, आपकी तबीयत ठीक है ना बेब? अरे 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 क्या, क्या चल रहा है? हेलो गाइस, हेलो, नहीं मैं बीमार हूं। अच्छा चलो, सो यार एक बारी फटाफट से मुझे बता दो, क्या मैं ऑडिबल हूं, विजिबल हूं, क्या मैं आप लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूं? Hi sir, hi Pranav, hi Aditya, hi black heart, hi hi Aditya, hello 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 everybody, hello, hi Dhananjay, hi gamer, professional gamer, hi. चलो जी, हेलो भैया, मेरे मैथ्स में काफी बैड स्कोर आ रहा, तो बेटा थोड़ा इंप्रूव करो। बहुत सारी वीडियोस मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं कि कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो मैथ्स को, तो उन वीडियोस को जरूर देखा करो, क्योंकि वो सारी की सारी वीडियोस यार आप लोगों के लिए बनाई जाती है। तो मेक श्योर कि आप लोगों के पास ये जो स्ट्रैटेजीज वाली वीडियो होती है ना, उन सभी को जरूर देखा करो। तो यार चलिए फिर करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, जैसा कि मुझे दिख रहा है बहुत सारे बच्चों ने लाइक नहीं किया, मेक श्योर वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ज्यादा से ज्यादा। एंड अगर आप अभी नए हो इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि सही टाइम पे रेलेवेंट जानकारी आपको तभी मिलेगी जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करोगे, है ना। So good evening, good evening, Radhe Radhe, Radhe Radhe Vishwa ji, है ना। सो चलो जी, चलो करते यार, देखते। देखो मतलब <laughs> अभी मैं कुछ टाइम पहले ना बच्चों के कमेंट्स पढ़ रहा था, तो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि भैया कौन कौन से टॉपिक्स डिलीट है सीबीएसई ने जो डिलीट किए इस साल, है ना। तो उसी के बारे में बात करेंगे यार, चैप्टर वाइज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन कौन से टॉपिक्स आप लोगों के डिलीटेड है इस साल। सो, सबसे पहले बात करेंगे यार रियल नंबर से। रियल नंबर्स में पहले आप लोगों के पास यूक्लिड डिवीजन लेमा और यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम नाम का एक टॉपिक हुआ करता था, जो कि आप लोगों के पास एक्सरसाइज 1.1 हुआ करती थी। अच्छा एक और चीज बता दूं, जिन बच्चों के पास न्यू एनसीईआरटी है, जिन बच्चों के पास न्यू एनसीईआरटी है तो उनके पास से सीबीएसई ने जो डिलीटेड टॉपिक है वो तो हटा दिए, बट जिनके पास पुरानी एनसीईआरटी है उनके लिए ये टॉपिक्स डिलीटेड हैं, तो ये वाला टॉपिक मत करके जाना क्योंकि ये एग्जाम में नहीं आएगा भैया, तो इस चीज को मत करना। हेलो भैया, सिलेबस पूरा नहीं हुआ अभी तक, टेंशन हो रही है। अरे टेंशन क्यों करते हो, हम करवाएंगे आपको तैयारी अच्छे से। दूसरा टॉपिक बेटा आपके पास जो लास्ट एक्सरसाइज थी 1.4 वाली, जिसमें आपके पास टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग वाले क्वेश्चन हुआ करते हैं या हुआ करते थे, वो टॉपिक भी आपके पास रियल नंबर से डिलीटेड है। ठीक है जी। हाँ, happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali सभी बच्चों को हैप्पी दिवाली। और आज विश्वकर्मा डे है तो सभी बच्चों को विश्वकर्मा डे, हैप्पी विश्वकर्मा डे। अच्छा, इस वीडियो के एंड में ना आप लोगों के लिए एक बहुत इंफॉर्मेटिव चीज है जो आप लोगों को इस वीक एक मतलब सरप्राइज देना चाहता हूं मैं कुछ, है ना, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वैसे बहुत सारे बच्चों को पता है कि क्या वो सरप्राइज है, है ना, बट तब तक के लिए वीडियो को लाइक करते रहो, शेयर करते रहो और सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को। फिर सेकंड टॉपिक है बेटा आप लोगों के पास, सेकंड चैप्टर है पॉलिनोमियल। तो पॉलिनोमियल में ना आपकी एनसीईआरटी में क्यूबिक पॉलिनोमियल नाम का एक टॉपिक है, या कई बार आप लोगों के पास क्यूबिक पॉलिनोमियल, क्यूबिक पॉलिनोमियल यानी कि जब x की पावर थ्री है तो ऐसे क्वेश्चन आपके पास बोर्ड्स एग्जाम में नहीं आएंगे। लेकिन सीबीएसई ने जो सिलेबस रिलीज किया था, जो सैंपल पेपर रिलीज किया ना, उसमें कुछ टॉपिक्स डिलीटेड टॉप डिलीटेड पार्ट से भी हैं। तो अगर कभी आपके एग्जाम में ऐसा हो जाए कि आउट ऑफ सिलेबस कोई टॉपिक आ जाए, या फिर आउट ऑफ सिलेबस कोई क्वेश्चन आ जाए, या फिर डिलीटेड पार्ट से कोई क्वेश्चन आ जाए, तो वहां उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, उस सिचुएशन में आपको वो क्वेश्चन बस अटेम्प्ट करना है, अटेम्प्ट करना है उस क्वेश्चन को, और आपको उसके पूरे मार्क्स मिलेंगे, चाहे वो आपका गलत हो या सही हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। आप बस उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, आप बस क्वेश्चन नंबर डाल के गिवन लिख दोगे तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। अटेम्प्ट करना है बस आपको, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद आपके पास डिवीजन ऑफ पॉलिनोमियल डिलीटेड है इस चैप्टर से। पहले हमारे पास डिवाइड भी, डिवाइड करना भी आता था पॉलिनोमियल को, दो पॉलिनोमियल्स को डिवाइड करना है, बट इस साल सीबीएसई की मेहरबानी से डिलीटेड है। तो इस चैप्टर में ले दे के आपके पास सिर्फ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बच जाता है, जिसका मिडल टर्म स्प्लिटिंग आपको करना होता है। सिर्फ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपके पास इस चैप्टर में बच जाता है, ठीक है जी। तो सिर्फ ये टॉपिक आप लोगों को करना है मिडल टर्म स्प्लिटिंग वाला, जिसमें सम ऑफ जीरोस और relation between zeros and coefficient of the polynomial, ठीक है जी। अच्छा, फिर तीसरा टॉपिक, यहां पे ना बच्चों को सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होती है एक पार्ट में, जो कि है आप लोगों के पास क्या, अभी बताता हूं दो मिनट में, ठीक है। सबसे पहले तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड आपका इस टॉपिक से, इस चैप्टर से डिलीटेड है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड आप लोगों के पास नहीं आएगा। आप लोगों के पास सिर्फ दो मेथड है, एक है बेटा सब्स्टिट्यूशन मेथड और एक है आपके पास एलिमिनेशन मेथड। तो ये दो टॉपिक है आप लोगों के पास, इन दोनों टॉपिक्स को कर लेना। उसके अलावा आप लोगों के पास reducible pair of linear equation deleted है। अब reducible pair of linear equation क्या होता है, जब आपके वेरिएबल डिनोमिनेटर में आने लग जाते हैं तो वो रिड्यूसेबल पेयर ऑफ इक्वेशन होता है, जब आपका एक्स और वाई डिनोमिनेटर में आ जाता है तो वो reducible pair of linear equation होता है, वो डिलीटेड है, वो डिलीटेड है। और बच्चों को लगता है क्या, बच्चों को कई बार लगता है कि अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम भी डिलीटेड है, ऐसा नहीं है मुन्ना। अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम के क्वेश्चन आपके पास आएंगे, जैसे मेरे करण अर्जुन आएंगे ना, है ना, मेरा करण अर्जुन आएंगे, वैसे ही अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम के क्वेश्चंस भी आएंगे, ठीक है। तो अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम के क्वेश्चंस आप कृपया करके छोड़ के मत जाना। मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया था और वैसा ही क्वेश्चन आपके पास अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम से आएगा, उसके अलावा अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम से और कोई दूसरे टाइप का क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है जी। चलो आ जाओ। फिर अगर मैं बढ़ू आगे, आपके पास है बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पहले आप लोगों के पास कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड हुआ करता था, जिससे हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन निकाला करते थे, बहुत अच्छा मेथड हुआ करता था, बट इस साल वो डिलीटेड है, तो इसको करने की आपको जरूरत नहीं है। तो इस चैप्टर में आप लोगों के पास कौन कौन से टॉपिक बच गए बेटा? एक तो बच गया फैक्टराइजेशन मेथड, जिससे हम मिडल टर्म स्प्लिटिंग भी कहते हैं, फैक्टराइजेशन मेथड जिसे अपन लोग मिडल टर्म स्प्लिटिंग भी कहते हैं, और एक आपके पास बच गया है क्या, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, ये दो टॉपिक्स आप लोगों के पास बच गए हैं। फिर यहां से आप नेचर ऑफ रूट्स वगैरह वो सारा का सारा इसी के अंदर आ जाता है, नेचर ऑफ रूट्स, है ना। तो ये दो टॉपिक्स आप लोगों के पास बच गए हैं इस चैप्टर में, तो बाकी ये डिलीटेड है। किसी की किताब में अगर ये टॉपिक है कंप्लीटिंग द स्क्वायर, तो वो सर मॉक टेस्ट कहां से अटेम्प्ट करूं, बस थोड़ी देर रुक जाओ, सबका जवाब आपको मिलेगा इस सेशन के एंड में, है ना। पहले ये फटाफट से कर लेते हैं, ठीक है, आ जाओ। फिर उसके बाद बेटा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सीबीएसई ने कहा कि ये चैप्टर आप लोगों के पास नया है, तो इस नए चैप्टर में सीबीएसई ने आपको कहा कुछ डिलीट नहीं करेंगे, कुछ डिलीट नहीं करेंगे। तो सीबीएसई ने इस चैप्टर से कुछ भी डिलीट नहीं किया है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आप लोगों के पास पूरा का पूरा चैप्टर आएगा। General term, sum of n terms, जितने भी चीजें आपकी एनसीईआरटी में है वो सारा का सारा आप लोगों के पास रहेगा, ठीक है बेटा। चलो sir, does CBSE ask for graph? Yes बेटा, बिल्कुल। पॉलिनोमियल में नहीं पूछेगा, लेकिन linear equation in two variable में वो पूछ सकता है आपके पास कि ग्राफ बनाने को भी क्वेश्चन आते हैं और ग्राफ से लाइक रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं आपके पास, ठीक है जी। आ, <coughs> फिर आप लोगों के पास है बेटा ट्राइंगल्स। ट्राइंगल्स चैप्टर से आप लोगों के पास पहले एक थ्योरम हुआ करती थी areas of two similar triangles, कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर, बहुत अच्छी थ्योरम थी, आ, मतलब डिलीट करना नहीं चाहिए था सीबीएसई को इस थ्योरम को, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है ये कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर हैं तो उनके एरिया का जो रेशो होता है वो कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशो के स्क्वायर के इक्वल होता है। वो थ्योरम सीबीएसई ने डिलीट कर दिया, करना नहीं चाहिए था बट uh, क्या कर सकते, कर दिया। पाइथागोरस थ्योरम तो चलो फिर भी हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो ये थ्योरम भी आपका डिलीट कर दिया है सीबीएसई ने।
है ना। तो ये इन थ्योरम कुछ डिटेल्ड टॉपिक्स हैं जो सीबीएसई ने डिलीट किए हैं, जिनमें एक areas related to, uh, like area of similar triangle और पाइथागोरस थ्योरम वाली, uh, टॉपिक है। और अगर मैं बात करूं तो इसमें है क्या आपके पास, इसमें आपके पास सिर्फ और सिर्फ बीपीटी है, जिसे हम थेल्स थ्योरम भी कहते हैं, है ना। और इसके अलावा आप लोगों के पास इस चैप्टर में और दूसरा टॉपिक जो है वो है आप लोगों का क्या, क्या कहूं, सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल, ठीक है ना, कि दो ट्राइंगल्स को हम सिमिलर कैसे प्रूफ करते हैं, सिमिलैरिटी, सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल। तो angle angle criteria, side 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 criteria और साइड एंगल साइड क्राइटेरिया, ये तीन चीजें आपके पास इस चैप्टर में हैं, ठीक है बेटा। अच्छा, उसके बाद अगर मैं और चैप्टर की बात करूं which is coordinate geometry, तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से आप लोगों के पास एरिया ऑफ ट्राइंगल, पहले आप लोगों के पास फॉर्मूला हुआ करता था कि अगर तीन पॉइंट्स है तो एरिया ऑफ ट्राइंगल कैसे निकालोगे, तो इस तरीके से हुआ करता था कुछ कुछ x two into y one minus y two, sorry x one into y two minus y three, इस तरीके से एक एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला हुआ करता था। लास्ट एक्सरसाइज थी 7.3, वो पूरी की पूरी सीबीएसई ने डिलीट कर दी है इस साल। लेकिन अभी सीबीएसई ने जो सैंपल पेपर रिलीज किया था सेट टू, सेट टू, जिसका मैंने कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले सॉल्यूशन भी नि-, मतलब उस पूरे के पूरे सैंपल पेपर को सॉल्व कराया था, उसमें last question, last question case study question का सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट आप लोगों के पास इस टॉपिक से, इस टॉपिक से एरिया ऑफ ट्रायंगल टॉपिक से दिया गया है। आपके बोर्ड्स एग्जाम में डिलीटेड पार्ट से कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन अगर आ जाए तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको वो क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ अटेम्प्ट करना है, उसके आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। आ, कोई स्पैमर आया है यहाँ पे, बेबी बेबी कर रहा है, वेयर are you baby. बेटा बेबी चली गई, ठीक है, बेबी तुम्हारी ये हरकतें देख के ना निकल ली यहाँ से। अब ऐसी हरकतें करोगे, where are you baby, where are you baby, तो कोई बेबी आपके आसपास भी नहीं भटकेगी, <laughs> समझ गए, ठीक है। पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो और फिर देखो कितनी बेबी तुम्हारे आसपास आएंगी जब तुम काबिल बन जाओगे, है ना। बट अगर ऐसे करोगे तो फिर कोई बेबी नहीं सुनेगी बाबू, समझे, कोई बेबी तुम्हें बाबू नहीं बनाएगी। तो ये हरकतें मत करो, इनसे अगर लड़कियां पटने लग जाए तो फिर आ, हर कोई वही खोल के ना बैठ जाए, फिर यूट्यूब पे मतलब स्पैमिंग ही करने ना लग जाए, ठीक है। तो इससे ना हो पाएगा बेटा, कुछ और करना पड़ेगा, पढ़ो लिखो फिर तब जाके कुछ होगा। चलो जी आगे बढ़ते, अगला चैप्टर है आप लोगों के पास इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री में आप लोगों के पास सिर्फ तीन टॉपिक्स हैं। एक यार, लड़का नहीं सुधरेगा, कह रहा नहीं नहीं मैं तो आज बेबी को ढूंढ के ही रहूंगा, है ना। तो तीन टॉपिक्स आपके पास, एक है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, दूसरा है आप लोगों के पास दूसरा आप लोगों के पास एंगल, और तीसरा आप लोगों के पास ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज वाले क्वेश्चन। अब ये जो आपके पास पहले एक और टॉपिक हुआ करता था बेटा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का, डिलीट करना नहीं चाहिए था सीबीएसई को क्योंकि बहुत अच्छा टॉपिक था ये और इलेवेंथ क्लास में रहेगा आपके पास, जिसमें हम लोग ऐसा पढ़ते थे sine 90 minus theta is equals to cos theta. कुछ और आइडेंटिटीज होती थी, बट सीबीएसई मतलब आप लोगों के ऊपर इतनी मेहरबान हो गई कि उन्होंने ये सब डिलीट कर दिया। बोला अरे यार बच्चे बहुत परेशान है वैसे ही। तो ये कुछ और आइडेंटिटीज हुआ करती थी, ऐसे ही टैन का होता था, कॉट का होता था, कॉसेक का होता था, सीकेंट का होता था, तो बहुत सारी आइडेंटिटीज और आ जाती थी आपके पास जो सीबीएसई ने कर दिया डिलीट। ठीक है जी, हाँ भैया आप सही कह रहे हो, डिलीट नहीं करना चाहिए था, पूरे ही मैच का <laughs> वाह, पूरा ही मैच को बैन कर देना चाहिए था। बहुत अच्छा है, ये लड़की को सीबीएसई में भेजना पड़ेगा ऐसा लग रहा है। सर रिवीजन कैसे करेंगे? बस दो मिनट दे दो यार, जब मैं एक बार इन सब चीजों को खत्म करवा देता हूं उसके बाद मैं आपके क्वेश्चंस को एड्रेस करूंगा, ठीक है। अच्छा, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री से आप लोगों के पास सीबीएसई ने बोला सब पढ़ो, सब पढ़ो, ठीक है, सब पढ़ो, इंग्लिश में ही लिख लेता हूं, सब पढ़ो, ठीक है ना, क्योंकि सब कुछ आएगा, कुछ भी डिलीटेड नहीं है इस चैप्टर से। फिर आप लोगों के पास है बेटा सर्कल्स में, सर्कल्स में भी सीबीएसई ने बोला कुछ डिलीट नहीं है, कुछ डिलीट नहीं है, ठीक है ना, सब कुछ पढ़ना है इससे, ठीक है, सर्कल से भी सब कुछ पढ़ना है। फिर आप लोगों के पास आता है बेटा एक चैप्टर और था यार बीच में, कंस्ट्रक्शन नाम का एक चैप्टर हुआ करता था, कंस्ट्रक्शन नाम का एक चैप्टर हुआ करता था, वो सीबीएसई ने पूरा का पूरा डिलीट कर दिया है, ठीक है, वो बहुत अच्छा किया, वो मेरे को भी मतलब अच्छा नहीं लगता था और यूजलेस चैप्टर था वो, कहीं उसका यूज नहीं था, तो वो चैप्टर डिलीट कर दिया सीबीएसई ने, बहुत अच्छी बात है, है ना। तो फिर आप लोगों के पास है chapter number 11, areas related to circle. अब इस चैप्टर में आपके पास बेटा देखो, एक तो एरिया ऑफ सेक्टर पूछा जाता है, एक एरिया ऑफ सेगमेंट पूछा जाता है और एक लेंथ ऑफ आर्क पूछा जाता है। ये तीन टॉपिक हैं मेजरली इस चैप्टर में, लेंथ ऑफ आर्क, है ना। और एक और टॉपिक हुआ करता था पहले, area of combination of plane figures, area of combination of plane figures, जब जब दो फिगर्स को हम कंबाइन करते हैं, वो टॉपिक सीबीएसई ने डिलीट किया है, लेकिन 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 कई सारे सैंपल पेपर में जो सीबीएसई ने भी रिलीज किए हैं, बहुत जगह पे इस टॉपिक के क्वेश्चंस देखे गए हैं और मैंने अपनी वीडियोस में इस टॉपिक के क्वेश्चंस आपको करवाए हैं। तो ये टॉपिक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, आप लोग इस टॉपिक के क्वेश्चंस को छोड़ना मत, क्योंकि बेटा बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। मान लो ऐसा सर्कल दे दिया और ऐसा एक फिगर दे दिया और उसमें ऐसा सा कुछ बना दिया और बच्चे सोचते हैं कि ये area of combination of plane figure है। हाँ, उससे मिलता जुलता है, आपको इस शेडेड रीजन का एरिया निकालना, मान लो ये वाला शेडेड रीजन का एरिया निकालना, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं यही सजेस्ट करूंगा इस टॉपिक को छोड़ना मत, कर लेना, ठीक है ना। मैंने अपने सेशंस में ये टॉप क्वेश्चंस करवाए हैं, आप एरियाज रिलेटेड टू सर्कल का वन शॉट वीडियो देख सकते हो, जितने भी चैप्टर्स है सभी चैप्टर्स के वन शॉट वीडियो इस चैनल पे हैं। तो अगर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिलीटेड भी है चाहे, बट इंपॉर्टेंट है, तो वो मैंने करवाए हैं, क्योंकि कई सारे सैंपल पेपर्स में उन टॉपिक्स को देखा गया है, है ना। जनरली सीबीएसई नहीं देगा, लेकिन बाई चांस अगर दे दे तो आप उसको अटेम्प्ट करने लायक हो सको, इसलिए मैंने वो करवाया है, ठीक है जी। अच्छा, फिर जैसा मैंने बताया था कंस्ट्रक्शन नाम का एक चैप्टर हुआ करता था, वो पूरा डिलीट कर दिया, ये बहुत अच्छा किया सीबीएसई ने। फिर आप लोगों के पास है बेटा सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। इस चैप्टर में आप लोगों के पास कुछ फिगर्स हैं बेटा, क्यूब है, क्यूबॉइड है, है ना। फिर आप लोगों के पास आता है बेटा सिलेंडर आता है, फिर आप लोगों के पास बेटा कोन आता है, फिर आप लोगों के पास बेटा स्फेयर आता है, और फिर आप लोगों के पास बेटा हेमिस्फेयर आता है, हेमिस्फेयर आता है। तो ये छह फिगर्स आप लोगों के पास हैं, और कई बार आप लोगों के पास इन चारों इन चारों फिगर्स के होलो शेप्स भी आते हैं, hollow cylinder, hollow spheres, ring की शेप में जो होता है, या फिर होलो हेमिस्फेयर, तो वो फिगर्स भी आते हैं। बाकी आप लोगों के पास पहले फ्रस्टम नाम का एक टॉपिक हुआ करता था, तो फ्रस्टम ऑफ कोन ये तो डिलीटेड है, बहुत अच्छा किया, बहुत बेकार टॉपिक था, but frustum of cone 11.3 exercise हुआ करती थी, वो डिलीटेड है। लेकिन इसके अलावा सीबीएसई ने एक और टॉपिक डिलीट किया हुआ है, जो कि है आप लोगों के पास कन्वर्जन ऑफ सॉलिड का, conversion of solid from one shape to another shape. जैसे आपने कई बार वो क्वेश्चन देखे होंगे ना कि एक क्यूबॉइड था, उसको मेल्ट किया, मेल्ट करके एक स्फेयर बना दिया, सिलेंडर बना दिया या क्यूब बना दिया, कुछ बना दिया, तो वो टॉपिक्स जो है सीबीएसई ने डिलीट किए हुए हैं। बट बहुत सारे सैंपल पेपर में, जैसे कि बोला गया ना, बहुत सारे सैंपल पेपर में उस टॉपिक को देखा गया है, उस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चंस को देखा गया है। तो कृपया करके उस टॉपिक के क्वेश्चंस को छोड़ना मत करना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं ये। कल मैंने एक वीडियो बनाया था सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम का वन शॉट सेशन, उसमें मैंने इसके क्वेश्चंस करवाए हैं, दो तीन क्वेश्चंस करवाए हैं, तो आप दो तीन क्वेश्चंस वो जरूर करना उसका, ठीक है, ठीक है। चलो आ जाओ। फिर अगला है बेटा आप लोगों के पास स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स से आप लोगों के पास कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ, सिर्फ और सिर्फ ये टॉपिक डिलीटेड है। अब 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 देखो इस चैप्टर में भी बच्चों को ना एक कंफ्यूजन रहती है। कंफ्यूजन कहां पे रहती है बेटा, इस चैप्टर में आप लोगों के पास तीन टॉपिक है, एक है मीन, एक है बेटा मीडियन और एक है मॉड। तो मीडियन और मॉड में कोई कंफ्यूजन नहीं रहती है, मीडियन और मॉड एज इट इज आप लोगों के पास आता है। और कहीं कहीं पे ये भी सुनने को मिल रहा है कि एम्पेरिकल फॉर्मूला डिलीटेड है, एम्पेरिकल फॉर्मूला डिलीटेड नहीं है, है ना। मीन में आप लोगों के पास बेटा तीन मेथड है, मीन में आप लोगों के पास तीन मेथड है। पहला मेथड है डायरेक्ट मेथड, फिर दूसरा है बेटा आप लोगों के पास स्टेप डेविएशन मेथड, और तीसरा है बेटा आप लोगों के पास assumed mean method, assumed mean method. बहुत सारे स्कूलों में कहा जा रहा है कि स्टेप डेविएशन मेथड डिलीट है, बट ऐसा नहीं है। स्टेप डेविएशन मेथड जो था वो दो साल पहले सीबीएसई ने डिलीट किया था, बट इस साल का अगर आप सिलेबस देखोगे तो वहां पे ऐसा कुछ नहीं लिखा है। वहां पे सिर्फ लिखा हुआ है mean of grouped data, mean of median of grouped data और mod of grouped data. Ungrouped data भी आपके पास डिलीट है, तो अनग्रुप्ड डेटा के भी आपके पास क्वेश्चन नहीं आएंगे, है ना। तो ये स्टैटिस्टिक्स की कहानी है, ठीक है। स्टेप डेविएशन मेथड भी आएगा, डिलीट नहीं है ये। बहुत सारे स्कूलों में बोला गया है कि ये डिलीट है, बट डिलीट नहीं है, ठीक है भैया। अरे यार ये लड़का बहुत ज्यादा स्पैम कर रहा है, इसको ब्लॉक कर देते थोड़ा सा, मतलब एटलीस्ट मैं अपनी जगह से तो ब्लॉक कर ही सकता हूँ इसको। Hide user on this channel, चलो निकलो, ठीक है। हाँ तो अब मुझे तो नहीं दिखे, अबे अभी भी दिख रहा है वो मुझे, ठीक है जी। हाँ तो ये चीजें हैं। फिर उसके बाद आप लोगों के पास आता है बेटा लास्ट टॉपिक इसका, which is probability, which is probability. Probability में भी सीबीएसई ने बोला है कुछ डिलीट नहीं है, सब कुछ पढ़ना है, सब कुछ आएगा, ठीक है जी, सब कुछ आएगा। वाई दिस वीडियो अगेन, अबे ये पहले कब बनाई थी, ये तो आज ही बना रहा हूं मैं, ठीक है। <clears throat> ठीक है जी, तो ये सारी की सारी चीजें। सो uh, हाँ यस गाइस, बाकी तो आप लोगों को पता ही है कि क्या क्या चीजें हैं। तो ये सारे के सारे डिलीटेड टॉपिक्स है बेटा इस साल के। बाकी यार आज का हमारा ये वाला सेशन है। कल मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत बढ़िया सा सेशन बनाया है कि एनसीईआरटी के कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको स्किप नहीं करने, जिसमें मैंने आपको बताया कि कौन, जैसे इसमें डिलीटेड पार्ट मैंने आपको बताया ना, इसमें मैंने आपको बताया कौन कौन से पार्ट हैं सीबीएसई में, ठीक है ना, और कौन से ऐसे टॉपिक है जो डिलीट नहीं करने। फिर जो सरप्राइज की मैं आपको बात कर रहा था, जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था आप लोगों के प्री बोर्ड्स के लिए क्या Drona बैच आने वाला है, I don't know, maybe शायद आ जाए, है ना। प्री बोर्ड्स की प्रैक्टिस के लिए, प्री बोर्ड्स की प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के लिए मैं सेशंस ला रहा हूं, मॉक टेस्ट पेपर, जिसमें तीन घंटे का ये सेशन होगा और जैसा आपका स्कूल का पेपर आएगा, जैसा आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, उसी फॉर्मेट में section A, section B, section C, उसी तरीके से हम लोग इस सेशन को करेंगे, जो कि है कब, फिफ्टींथ ऑफ नवंबर वेडनेसडे को पांच बजे ये जगराता शुरू होगा और आठ बजे तक ये जगराता चलेगा और मेंटी वेंटी भी हम इसमें खेलेंगे। तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा। फिर फिर एमसीक्यूज को कैसे अटेम्प्ट करें अपने एग्जाम में, ये सेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सीबीएसई का सैंपल पेपर, जो दोनों सैंपल पेपर सीबीएसई ने रिलीज किया वन वर्सेस टू, तो वो अपन लोग करने वाले सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को। फिर why class tenth result is important, ये भी होगा। और competency based question, some application of trigonometry, statistics, सिर्फ यही एक चैप्टर हम लोगों के पास बच गया है, तो इसका वन शॉट सेशन अपन लोग करेंगे। और फिर इंटरनल मार्क्स, जो बीस इंटरनल मार्क्स आपको मिलेंगे वो किस चीज पे डिपेंड करते हैं, क्या वो प्री बोर्ड्स के एग्जाम पे डिपेंड करेंगे, तो इसके बारे में बात करेंगे हम। ये सारे के सारे आपके अपकमिंग सेशंस हैं, सारे आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Happy children's day in advance भैया, अरे अरे बहुत अच्छा है यार, चिल्ड्रंस डे तो तुम लोगों के लिए। बाकी यार ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, किसी को अगर मुझे इंस्टा पे फॉलो करना हो तो it's K U L D double E P B underscore zero one. यहाँ पे आप लोग मुझसे अपनी क्वायरीज पूछ सकते हो, कोई डाउट है अगर आप लोगों का तो वो पूछ सकते हो, जो भी आप पूछना चाहो तो वो पूछ सकते हो। उसके अलावा ये Vedantu का ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मेक श्योर आप टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। सर एनसीईआरटी मैराथन नहीं होंगे क्या? मेरे तो सारे चैप्टर खत्म हो गए ना, सिर्फ स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी बचा था, तो उसका हम वन शॉट वीडियो में ही एनसीईआरटी के क्वेश्चंस कर लेंगे, है ना। तो बाकी तो मतलब बाकी सब्जेक्ट्स के बचे हुए हैं तो वो देख लेना, है ना, ठीक है जी। So yes guys, this is all about for this session. बाकी मेक श्योर कि इस वीडियो को लाइक जरूर करना, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि सही टाइम पे सही जानकारी आपको तभी मिलेगी जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करोगे और ये घंटी बजा दोगे, तभी आप लोगों के दिमाग की घंटी जलेगी और आपको सही जानकारी सही टाइम पे मिलेगी। अब किसी का अगर कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम का वन शॉट सेशन है क्या? चलो यार मैं आपको ना कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस आप लोगों के दिखा देता हूं कि कुछ सेशंस ऐसे हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं ये स्क्रीन को यहां पर लेकर आऊं, है ना, तो आप लोग देख रहे हो ना, ये वाला सेशंस तो अभी हमारा चल रहा है। तो कल मैंने एक सेशन लिया था बेटा, लाइव सेशन में जब आप जाओगे सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम का वन शॉट सेशन है, है ना, कल मैंने लाइव लिया था। उसके अलावा बेटा आप लोगों के प्री बोर्ड्स एग्जाम के लिए मैंने आपको बताया था ना कि हर ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये twenty most important question for your pre boards exam, ये अपन लोग, ये मैंने सैटरडे को लिया था, ये वीडियो देख लेना। कौन सा सैंपल पेपर आपको लेना है एग्जाम टाइम पे, कौन सा सैंपल पेपर सबसे बेस्ट होता है, कौन सा सैंपल पेपर आपको परचेज करना चाहिए, ये भी आपको यहां पे मिल जाएगा। उसके अलावा बेटा जब आप इस चैनल पे थोड़ा सा और यहां पे क्लिक करोगे ना, ये कहाँ गया वो एट मोर लिंक्स, हाँ इस पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ना आपको, हाँ यहाँ थोड़ा नीचे आओगे ना तो यहाँ पे आपको हर चैनल का, हर सब्जेक्ट का शॉर्ट्स चैनल पता चलेगा, जिसमें देखो ये क्या है, ये शॉर्ट्स चैनल है, हर सब्जेक्ट का शॉर्ट चैनल है, जिसमें हमने 60 सेकंड में आपको मतलब चीजें बताई है, मैथ्स करने का बेस्ट तरीका, रियल नंबर से कौन से सवाल बार बार पूछे जाते हैं, कौन से क्या प्री बोर्ड्स का पेपर मुश्किल आएगा। तो इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और इसकी वीडियोस को जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, है ना। आ, तो इसको देख लेना यार, बाकी तो थोड़ा नीचे आ जाओ, ठीक है जी। चलो, and one more important thing यार, आज सुरभि मैम सोशल साइंस का सिलेबस पेपर, सिलेबस जो सैंपल पेपर रिलीज किया था सीबीएसई ने, वो सैंपल पेपर आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली है थोड़ी देर में, तो वो वीडियो जरूर देखना, है ना, वो वीडियो जरूर देखना। बाकी ठीक है यार, है ना, बाकी तो ऑल गुड है ही, ठीक है। चलो, तो चिल्ड्रंस डे पर गिफ्ट में भाभी से मिलवाएंगे, बिल्कुल मिलवाएंगे sir. Areas of shaded region, areas of shaded region, areas of shaded region कहाँ गया sir? Area of shaded region deleted part was also in previous year sample paper. हाँ वही मैं कह रहा हूं, एरिया ऑफ शेडेड रीजन वाला जो पार्ट है वो सीबीएसई ने डिलीट तो किया है, शेडेड रीजन वाला नहीं, area of combination of figures in circle, areas related to circle वाले चैप्टर में वो डिलीटेड है, बट मैंने करवाए हैं, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कर लेना उसको, ठीक है ना। चलो भैया, कल आपकी, कल चिल्ड्रन डे पर कुछ, अबे कल है क्या चिल्ड्रंस डे? ओह कल है क्या चिल्ड्रंस डे? <laughs> ओह मुझे लगा, ओह हाँ यार इतनी जल्दी चौदह नवंबर भी आ गया। चलो यार ठीक है, सो चिल्ड्रंस डे आप सभी को एडवांस में हैप्पी चिल्ड्रंस डे, है ना। तो बाकी तो भैया मैं चिल्ड्रंस डे पे क्या गिफ्ट दोगे? हाँ बिल्कुल, मैं खुद बच्चा हूँ बेटा, तुम लोग मुझे गिफ्ट दे देना। भैया कर रही हूँ, सिलेबस कंप्लीट करना है बट करूँ, स्ट्रेस हो रहा है। देखो यार स्ट्रेस वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें आप आराम से करो, इस टाइम पे स्ट्रेस मत लो। जितने भी वीडियोस आप लोगों के लिए हम ये वो वाले बनाते हैं ना, प्रिपरेशन वाले जो वीडियोस रहते हैं आप लोगों के लिए, उन वीडियोस को ज़रूर देखा करो, ठीक है। बाकी यार चलो फिर चलते हैं, है ना। So thank you so much for joining this session guys. बाकी अब हम मिलेंगे किसी नए सेशन में नई कहानी के साथ। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। So thank you so much guys for this joining for this amazing session. अब हम मिलेंगे किसी और दिन, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you so much. कल मिलते हैं चिल्ड्रंस डे पे।